चुनाव होने से एक दिन पहले मध्य प्रदेश में चुनावी माहौल होना आम बात है, लेकिन इस बीच एक महिला गुलाबी साड़ी पहने तेजी से वायरल है। वायरल है महिला अफसर का स्टाइल और स्वैग। काले चश्मे के साथ ये महिला जब EVM की मशीन लेकर निकली तो सबकी निगाहें उन पर जा टिकी। इसी के साथ एमपी चुनाव में लग गया ग्लैमर का तड़का। जी हाँ, वायरल पोलिंग अफसर का नाम विराज नीमा है, जिन्हें देखकर आपको साल 2019 के लोकसभा चुनाव के दौरान स्टाइलिश पीली साड़ी पहने पोलिंग ऑफिसर रीना द्विवेदी की याद जरूर आ गई होगी। रीना द्विवेदी भी अपने लुक्स के चलते उस वक्त खूब फेमस हुई थी और आज इंटरनेट पर उनकी तगड़ी फैन फॉलोइंग है। लेकिन इस बार तस्वीर सामने आई है एमपी के खरगोन से विराज नीमा की। दरअसल खरगोन में जब मतदान कर्मियों को मतदान से जुड़ी चीजें दी जा रही थी, उस समय उस सामान को पिंक साड़ी और काला चश्मा पहने लेने पहुंची विराज नीमा। EVM को लेकर जब वो निकली तो बिल्कुल अलग दिख रही थी। इस दौरान सबकी नजरें उन्हीं पर जा ठहरी। विराज नीमा को पिंक साड़ी में देखकर, काला चश्मा लगाए देखकर लोग उन्हें ताके जा रहे थे और सोशल मीडिया पर उनकी तस्वीरें तो वायरल हो ही रही हैं और उनके साथ तस्वीरें लेने की होड़ में भी लोग लग गए थे उस वक्त। इस दौरान जब विराज नीमा से उनके बारे में पूछा गया तो उन्होंने बताया कि वो सीएम राइज स्कूल बिस्टॉन में प्राइमरी टीचर के रूप में काम करती हैं। विधानसभा चुनाव 2023 में उनकी ड्यूटी खरगोन के नूतन नगर क्षेत्र के स्कूल में पी थ्री मतदान कर्मी के रूप में हुई है।
बस वह हम लोग ऐसे ही जा रहे थे, भाई लोग पत्रकार थे, उन लोगों ने फ़ोटो खींचा, मैंने तो ध्यान ही नहीं दिया था। फिर उसके बाद मुझे पता चला कि मेरी फ़ोटो वायरल हुई है और ये बहुत अच्छी बात है और ऐसे हर महिला ने रहना चाहिए। जैसे मैं आई हूँ वैसी बहुत सारी महिलाएं बहुत उत्साह के साथ आना चाहिए और ये जो लोकतंत्र का पर्व है इसको हंड्रेड परसेंट पूरा करना चाहिए।
जैसा कि हमने बताया कि साल 2019 में उत्तर प्रदेश के लखनऊ में पीडब्ल्यूडी विभाग में काम करने वाली रीना द्विवेदी उस वक्त अपनी पीली साड़ी और काले चश्मे के चलते खूब चर्चा में आ गई थी और अब एक बार फिर एक महिला कर्मी चर्चा में आई है काला चश्मा और गुलाबी साड़ी पहने हुए, लेकिन इस बार मामला लखनऊ से नहीं बल्कि खरगोन से है। बता दें कि मध्य प्रदेश में 17 नवंबर को एक चरण में मतदान होने हैं, जिसके नतीजे पांचों राज्यों के एक साथ 3 दिसंबर को सामने आएंगे। News Tak ब्यूरो।